पाम्ता खंड विकास कारेले में स्टम पाम्ता के अध्यक्षिता में बैठेक कल आयोजन किया गया जिसमें शिराई के पुर्विधायकर बलदेव तुमर बीर वहादुर खंड विकास अधिकारी गौरव धिमानवर 23 पंचायतों के प्रधानव बीडिसी सदस्य मौजूद र रही हैं वहीं पाम्ता एस्ट्यम विवेक महाजुन ने जानकारी देते हुए बताया कि कई यूजना ऐसी हैं जो आज तक पंचायतों में नहीं पहुंच पाई हैं और लोगों उसका फायदा नहीं उठा पाई हैं इन यूजना को लोगों तक कैसे जोड़ा जाए इन सभी को लेकर चर्चा की गए शिलाई के पुर्विधायक बलदीब तुमर ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि शिलाई एक शेतर पहाड़िक शेतर हैं ऐसे में लोगों को सुविधाय पहुंचाने से पहले अपना दम तोड़ देती हैं उन्होंने कहा कि केंदर में मोदी सर सरकार और प्रदेश में जैरम सरकार के नेतरित्व में लोगों को कई योजनें दी जा रही हैं इन सभी योजनाओं का फाइदा पहुंचाने के लिए आज बैठक रखी गई थी इसके अलावा खशेतर में बढ़ रहे खनन पोली कर भी चर्चा की गई और इसका में जो मकसद था यह था कि जन प्रतिमिद्यों और अधिकारियों के बीच में एक सही ताजमियल बढ़ रहे हैं और जो भी फीडबैक जो है जन प्रतिमिद्यों से मिलेगा उसको सामने रखते हुए अधिकारी जो है वो अच्छा खाम का पाइदा है किस कीम में क्या प्रगती है किस कीम में क्या रुबावत है रोसर भीच्छ किया गया और जो जन प्रतिमिद्यों के जो भी रिलेटेट हो उनके समस्याइदी या उनकी कोई भी शिकायते दी अपने फीड़एक न इसमाद्यों से लखी थी और आज सब्वेड़ी जान और हम अपने जानकारी जिए है और परतिमिद्यों से मिलकर जो है इसका thing कोडिनेशन को यजार पर भी रिलेट पर प्रिशे पर आज हम दो ने यहां पर विस्ता कर चाहिए। अब सभी और हुल्टी कल्चर एगरी कल्चर एगरी कारियों से बात करी है। और उनको हमने कहा है कि वह शेत्र में जाकर वहां पर अवेर्नेस केंप लगाए। और जो सुभी दायर्ट किसानों के लिए मूहनी चाहिए और जनता तरफ पहुंचे किसानों तरफ पहुंचे उसके लिए आज यहां पर बात पेज़े लिए और जिमसाद उस सब्सक्र में करेंगे यह बात अब आज गठक में आदी बात कर सामने रखेंगे। लाइब टाइम्स टीवी के लिए पाम्ता सहिब से दिवान शर्मा के रिपोर्ट दोच कंपर